udayagiri और खंडगिरि गुफा भारत के ओडिशा राज्य में भुवनेश्वर के पास स्थित चट्टानों को काटकर बनाई गई गुफाओं का एक परिसर है। यह गुफा अत्यधिक ऐतिहासिक और पुरातात्विक महत्व रखती है। उदयगिरि और खंडगिरि गुफाएं दूसरी शताब्दी ईसा पूर्व की है, जो महामेघवाहन राजवंश के राजा खारवेल के शासनकाल के दौरान थी। वे जैन धर्म से जुड़े हुए थे और जैन भिक्षुओं के लिए निवास स्थान के रूप में कार्य करते थे। इस परिसर में कुल अठारह गुफाएँ हैं। उदयगिरि में नौ गुफाएँ और खंडगिरि में नौ गुफाएँ। यह गुफाएँ आकार और उद्देश्य में भिन्न है। गुफाएँ प्राकृतिक बलुआ पत्थर की चट्टानों से बनाई गई है और अपनी जटिल नक्काशी और स्थापत्य विशेषताओं के लिए जानी जाती है। उदयगिरि गुफाएँ खंडगिरि गुफाओं की तुलना में अधिक विस्तृत रूप से खुदी हुई है। गुफाएँ जैन धर्म के लिए महत्वपूर्ण है और तीर्थंकर मूर्तियों, यक्ष और यक्षिणियों सहित जैन धार्मिक प्रतिमाओं को दर्शाती है। उदयगिरि में रानी गुफा अपनी जैन मूर्तियों के लिए विशेष रूप से प्रसिद्ध है। इन गुफाओं में पाए गए ब्राह्मणी लिपि में कई शिलालेख राजा खारवेल के शासनकाल और उस समय के समाज के बारे में बहुमूल्य ऐतिहासिक जानकारी प्रदान करते हैं। उदयगिरि और खंडगिरि की गुफाएँ विभिन्न उद्देश्यों को पूरा करती थी, जिनमें जैन भिक्षुओं के लिए आवास, ध्यान कक्ष और धार्मिक अनुष्ठानों के लिए स्थान शामिल थे। यह गुफाएँ न केवल प्राचीन भारत के स्थापत्य और मूर्तिकला कौशल का प्रमाण है, बल्कि मौर्य और उसके बाद के राजवंशों के दौरान क्षेत्र के धार्मिक और सांस्कृतिक जीवन की अंतर्दृष्टि भी प्रदान करती है। उदयगिरि और खंडगिरि गुफाएँ अब एक लोकप्रिय पर्यटक आकर्षक है, जो इतिहास, पुरातत्व और धार्मिक विरासत में रुचि रखने वाले आगंतुकों को आकर्षित करती है। इन्हें भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण द्वारा संरक्षित स्मारक के रूप में भी मान्यता प्राप्त है। इन गुफाओं के दर्शन से जैन धर्म के समृद्ध इतिहास और भारत की प्राचीन स्थापत्य परंपराओं की झलक मिलती है। यह एक महत्वपूर्ण सांस्कृतिक और ऐतिहासिक विरासत स्थल है, जो प्राचीन ओडिशा में धर्म, कला और इतिहास के मिश्रण को प्रदर्शित करता है। और भी गुफाओं से जुड़ी जानकारी के लिए हमारे videos देखें।